चलो स्टार्ट करते हैं एक आप पहला लेसन ए एकुमुलेट एकुमुलेट मीन होता है इकट्ठा करना एस यूज़ एस यूज़ मीन आरोपी मतलब ऐसा उसका यूज़ किया गया हो कि बुरी कामों में यूज़ किया गया हो, उसका मतलब हो जाएगा आरोपी। एसर्बिटी एसर्बिटी माने तीच तीचता तेजपन या तीखापन। बीट मतलब जैसे काट लिया हो तो कड़वाहट फील होती, उसी तरीके से। एक्नॉलेज माने स्वीकार करना, वेरी सिंपल मीनिंग है। इक्वलेट मीन होता है सहायक, नौकर, गुलाम, और इसकी अलग अदर मीनिंग है एडजेंट, असिस्टेंस, सर्वेंट, ये वेरी सिंपल आपको पता होगा। और इक्विट मीन होता है दोष दोष मुक्त करना या क्षमाकरण करना। और एक्रीमोनिसस, एक्रीमोनिसस मीन होता है कटु या कड़वा। ये यही है कि जब कोई चीज़ कट जा काट कट जाती है या काट लेते हैं तो जैसे कांटा लग जाता है तो हम लोग चिल्लाते हैं, मतलब क्राई बोले तो कटु या कड़वा, सेम मीनिंग इसका हम इससे सेंस लगा सकते हैं, ठीक है। और नीचे चलते हैं, इसके बाद नए इधर से आते हैं, एक एक एक्ट्यूट, ठीक है। एक्ट्यूट मीन होता है उकसाना, उकसाना किसी चीज़ को उकसाना, प्रवोक करना, ये उकसाना की मीनिंग है, ठीक है। इसके आगे हम इसकी नेक्स्ट सिनोनिम्स देखेंगे, ठीक है। एक्यूमीन मीन होता है बुद्धिमान, एक्यूट, क्यूट मतलब ये क्यूट से बना है, ध्यान देना इस पर, क्यूट से बना है मतलब तेज है, शार्प, ठीक है। एडेज, एडेज मीन कहावत होता है, ये अलग से मीनिंग है, इसका मतलब बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग भी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एडामेंट, एडामेंट मतलब किसी चीज़ में अड़ा रहा है, एडा, एडामेंट मतलब इसका मतलब जिद्दी हो गया। एडिक्ट, एडिक्ट मतलब आदि नशी किसी चीज़ का, एडिक्शन तो वेरी सिंपल मीनिंग है, जोड़ना और बढ़ाना। अच्छा नेक्स्ट देखते हैं हम इनकी सिनोनिम्स देखें, एक मीनिंग की कई सिनोनिम्स होते हैं, ठीक है। जैसे गैदरिंग, गैदरिंग मतलब भीड़, ठीक है, गैदर करना, एक जगह पे इकट्ठा होना, उसकी अलग सिनोनिम्स है रस और क्राउड, ठीक है, दोनों नाउन है और दोनों सिनोनिम्स है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग गुलाम, गुलाम की मीनिंग होती है थ्रेल, स्लेव, फ्लंकी, हेलट। ये गुलाम की चार मिलेंगे, पहले थ्रेल, स्लेव, फ्लंकी, हेलट, ठीक है, वेरी सिंपल है। रेक, रिवेंज, एवेंज, बदला लेना, ठीक है। और रेक, रिवेंज, एवेंज मीन्स होता है बदला लेना। आ, इसकी आपने कुछ रिवेंज तो वेरी सिंपल है, आपको याद होगी। रेक और एवेंज की बात रही, इसने आपने एवेंजर्स का नाम करके सुना होगा तो उससे रिलेट कर सकते हैं एवेंज, ठीक है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते देखते हैं। नेक्स्ट है इसकी मीनिंग उकसाना, ठीक है। इसका सिनोनिम्स की करीब आठ दस सिनोनिम्स है जो कि हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। इंसाइट हो गया, इंसाइट और स्टीरअप, ठीक है। इंस्टिगेट, किसी चीज़ में इंडल्ज होके उसको जैसे भड़काना मतलब, ठीक है। फॉर्मेट, फॉर्मेट, फ्रेंटाइज, रिवोक, प्रवोक, ये तो प्रवोक तो सिंपल मीनिंग है, पढ़ी होगी, पढ़ी होगी, प्रवोक है और रिवोक है, बस ये थोड़ा सा franchise format front ferment format franchise ये तीन मीनिंग है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से। और कुछ मीनिंग है अदर्स नीचे कुछ मीनिंग है फ्रंटाइज और रिवोक ये इसमें थोड़ा सा डाउट इसको चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और प्रोवोक पोयूज एराउज ये पोयूज बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग है। एराउज अबेट एटीट्यूड ठीक है, ये ये मीनिंग अभी पढ़ी थी आपने, ठीक है। इसका शॉर्टकट फार्मूला है incite stir up ferment ferment format franchise और रिवोक रिवोक इधर से इधर देख रहे हैं, इधर देखो आप रिवोक प्रवोक पोयूज और एराउज अबेट एक्टिव ये आपका जो है ये शॉर्ट ट्रिक है याद करने की, ठीक है, और इससे इससे ज़्यादा शॉर्ट नहीं हो सकता, तो इसकी आठ दस सिनोनिम्स है, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग, ये बुद्धिमान की मीनिंग है, सैन, ये आपने पढ़ी होगी सैन, और विटी भी पढ़ी होगी, सैन विटी सगेसियस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विटी और सगेसियस परसिफिकेसियस, ठीक है, ये दो मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट। और एक्यूमेन भी अभी पढ़ा है, स्टार्टिंग में ही बताया, इंटेलेक्चुअल ये पढ़ी होगी, ऑलरेडी इसको याद है, तो हमको कितनी मीनिंग, चार मीनिंग याद करने की ज़रूरत है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट नीचे माइंड की, माइंड की तीन मीनिंग है, ठीक है, विट और साइको, वो बोलते हैं ना साइको, वो इसी से रिलेटेड है, साइकी, साइकी, साइकी मीन बुद्धि होती है, साइको मीन माइंडली पागल होता है, ठीक है। और सिस की दो मीनिंग है पुफिल विस्पल, ठीक है, ये सिस की दो मीनिंग होती हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्यूट, एक्यूट एक्सक्रूटिंग पेन, बहुत दर्द, मतलब सिर्फ सिंपल सा नॉर्मल दर्द हो रहा है तो हम ये दो चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्यूट और एक्सक्रूसिए, एक्सक्रूसिएजिंग। और इसके बाद जब कोई दर्द में तड़प रहा है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तब हम रीगल डेथ, बहुत डब्लू से स्टार्ट है, ठीक है, तो हम इनको रिमेंबर कर सकते हैं कि जब इन पेन मतलब दर्द में बहुत ज़्यादा वो बंदा तड़प रहा हो, तब हम बोल सकते हैं रीगल डेथ, ठीक है। इसके बाद आता है मौन, मौन माने दर्द में कांपना, मतलब दर्द में कांपना से मतलब ये भी है कि जब कोई चीज़ देखते हैं तो एक अलग टाइप की, जैसे एक्सीडेंट हो गया और हम लोग एट ए टाइम पे मौजूद हैं, तब वो दर्द भयानक ये मर मर जाते हैं बंदे, तब देखते हैं मौन होता है, उसी टाइप का ये दर्द होता है, अलग टाइप का, ठीक है। इसके बाद आ गई कहावत, कहावत की थोड़ा सिनोनिम से पाँच छः, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। Maxim, axiom, proverb, adage, dictum, aphorism, ठीक है, ये एफोरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है जो जनरली पूछी जाती है। और मैक्सिमम एक्सियम तो याद करने के लिए वेरी सिंपल है, मैक्सिमम एक्सियम ए एक्स आई दोनों में है, ठीक है। प्रोवर्ब, एडेज, डिक्टम, एफोरिज्म ये याद करना पड़ेगा, शॉर्ट ट्रिक है इसका मापाडा, ठीक है, इसका शॉर्ट ट्रिक यही है और कुछ नहीं है, मापाडा, ठीक है। और नीचे कुछ मीनिंग उसकी अड़ियल जिद्दी की, ठीक है।
जैसे एडामेंट, किसी चीज़ में अड़ा हुआ है, एडामेंट है मतलब रिगोरस हो गया, ये मीनिंग याद करने के लिए। ऑबस्टिनेट, ऑबस्टिनेट मतलब किसी चीज़ में इसमें से सेम अर्थ निकलता है, ऑबस्टिनेट आगे अड़ा हुआ है। स्टबॉर्न मतलब नीचे को पेंदला, पेंदा, बॉर्न मतलब जो नीचे का सरफेस होता है ना उसको हम कहीं भी रख देते हैं तो वो एकदम रख जैसे जाता है, मूवमेंट नहीं करता, मतलब कि वो अड़ियल है, जिद्दी है। ऑब्डुरेट याद करनी पड़ेगी, ठीक है। स्ट्रॉन्ग हीट, स्ट्रीडेंट, ये दो मीनिंग अच्छी है, मतलब इंपॉर्टेंट है। स्ट्रॉन्ग हीट, स्ट्रीडेंट और अनयील्ड, ठीक है। रिकैल्सिट्रेंट और हठी, हठी तो वेरी सिंपल है, आपको पता होगा। और इसकी एक अलग मीनिंग है स्टेनुअस। तो आपको कितनी मीनिंग हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस टेन, टोटल टेन मीनिंग्स हमने इसकी बता दी कि इसकी अड़ियल, जिद्दी, कठोर, इसका सेम सिनोनिम्स मतलब निकलता है, ठीक है। तो आज का लेसन यहीं ख़त्म करते हैं। आ, एक बार आप इसको पूरे को रिवाइज़ कर लीजिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है लेसन आज का। Okay, thank you.